बढ़ते प्रदूषण को नियंत्रित करने और जैव ईंधन को बढ़ावा देने के लिए वाहनों के लिए पेट्रोल या पूरी तरह से इथेनॉल पर चलने वाले फ्लेक्स इंजन जल्द ही अनिवार्य कर दिए जाएंगे। केंद्रीय सड़क राजमार्ग और परिवहन मंत्री नितिन गडकरी ने कहा कि जो भविष्य में पेट्रोल वाहन खरीदेंगे उनके पास फ्लेक्स इंजन होगा। उन्होंने रिसिलिएंट के 116वें वार्षिक सत्र को संबोधित करते हुए यह टिप्पणी की। इस अवसर पर बोलते हुए उन्होंने आगे कहा कि दिल्ली और महानगरों में प्रदूषण एक बड़ी समस्या है। डीजल और पेट्रोल सबसे बड़े प्रदूषक है। देश को आज 12 लाख करोड़ रुपए का कच्चा तेल आयात करना पड़ रहा है। इन आयातों को कम करने के लिए इथेनॉल जैसे जैव ईंधन के उपयोग को बढ़ाना होगा। गेहूं, चावल, मक्का, गन्ना से इथेनॉल उत्पादन की अनुमति है। इथेनॉल प्रदूषण का कारण नहीं बनता है। यह आयात के लिए सस्ते स्वदेशी और प्रदूषण मुक्त ईंधन का विकल्प है। गडकरी द्वारा इस दौरान यह सवाल भी किया गया कि हमें इस ईंधन की ओर क्यों नहीं मुड़ना चाहिए। इथेनॉल अनाज के साथ साथ कोयले से भी बनाया जाता है। अर्थव्यवस्था को विकसित करने की कोशिश शुरू है, ऐसा गडकरी ने कहा। साथ ही वे बोले कि अनाज के भूसे से सीएनजी बनाना संभव हो गया है। साथ ही मालवाहक ट्रकों और सार्वजनिक परिवहन बसों को एलएनजी में बदलने की जरूरत है। वाहन भी बिजली से चलने लगे हैं, जिसके लिए आवश्यक छियासी प्रतिशत लिथियम आयन बैटरी हमारे देश में बनती है। अवशिष्ट जल से हरे हाइड्रोजन का उत्पादन कर इस ईंधन को वाहनों के लिए उपयोग करना होगा। इन सब के बारे में लोगों में जागरूकता पैदा करना और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में आर्थिक रूप से समृद्ध समृद्ध भारत का निर्माण करना ही आत्मनिर्भरता का एकमात्र रास्ता है, ऐसा गडकरी ने कहा। कैमरा पर्सन राजकुमार मोड़ के साथ क्षितिजा देशमुख, BCN news nagpur.